हेलो गाईज आपका स्वागत है हमारे चैनल दे नौलेश्ट ड्रेजर में तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बिर्थडे रिलेटेड वर्ड मेनिंग इन हिंदी एंड इंगलिस और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आया है तो प्लेश चैनल को सब्सक्राइब कर दिए ताकि ऐसी लेटेश्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे तो चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं तो आज का फॉर्ष्ट वर्ड है जन्म दिन या जन्म दिवस जन्म दिवस को इंगलिस में कहते हैं बर्थडे नेक्स्ट है जन्म दिन की पार्टी तो जन्म दिन की पार्टी को इंगलिस में कहते हैं बर्थडे पार्टी नेक्स्ट है जन्म दिन का केक जन्म दिन के केक को इंगलिस में कहते हैं बर्थडे केक नेक्स्ट है जन्म दिन का कार्ड तो जर्मदिन के कार्ड को इंग्लिस में कहते हैं Birthday card Next is Mombatti Mombatti को इंग्लिस में कहते हैं Candle Next is Mombatti जलाना तो जलाना को इंग्लिस में कहते हैं Light For example, Mombatti जला दो तो इसे आप इंग्लिस में बनाएंगे Light the candle Next is Mombatti जलाना Mombatti जलाने को इंग्लिस में कहेंगे Blow out For example, Mombatti जलाना तो इसे आप इंग्लिस में बनाएंगे Blow out the candle Next is Gubara Gubara को इंग्लिस में कहेंगे Balloons Next is Gubara फुलाना तो गुबारा फुलाने को इंग्लिस में कहेंगे Blow up या Inflate For example, सारे गुबारे फुला दो तो इसे आप इंग्लिस में बनाएंगे Blow up all the balloon या Inflate all the balloons Next is Gubara फोडना Gubara फोडने को इंग्लिस में कहेंगे Pop For example, मैंने सारे गुबारे फोड दिये तो इसे आप इंग्लिस में बनाएंगे I popped all the balloons Next is Cake काटना काटना को इंग्लिस में कहेंगे Cut For example, उसने चाकू से केक काट दिया तो इसे आप इंग्लिस में बनाएंगे He cut the cake with knife Next time, जन्म दिन का जस्न जन्म दिन के जस्न को इंग्लिस में कहेंगे Birthday Celebration Next time, जन्म दिन का निमंत्रड जन्म दिन के निमंत्रड को इंग्लिस में कहेंगे Birthday Invitation Next time, जन्म दिन की सजावट जन्म दिन की सजावट को इंग्लिस में कहेंगे Birthday Decoration Next, रंगीन कागज रंगीन कागज को इंगलिस में कहेंगे कनफेटी Next, उपहार या तोफा उपहार या तोफा को इंगलिस में कहेंगे गिफ्ट या प्रजेंट Next, गुलदस्ता गुलदस्ता को इंगलिस में कहेंगे बुके नेक्स्ट है टोपी टोपी को इंगलिस में कहेंगे पार्टी हैट नेक्स्ट है भोपू भोपू को इंगलिस में कहेंगे पार्टी होर्न नेक्स्ट है पार्टी का मुखोटा पार्टी के मुखोटे को इंगलिस में कहेंगे पार्टी मास्क नेक्स्ट है जोकर का मस्खरा जोकर के मस्खरे को इंग्लिस में कहेंगे क्लाउन नेक्स्ट है बिस्कुट बिस्कुट को इंग्लिस में कहेंगे बिस्कीट या कुकीज नेक्स्ट है टॉफी टॉफी को इंग्लिस में कहेंगे टॉफी नेक्स्ट है चॉकलेट चॉकलेट को इंगलीज में कहेंगे चॉकलेट नेक्स्ट है आइसक्रीम आइसक्रीम को इंगलीज में कहेंगे आइसक्रीम नेक्स्ट है कपकेक कपकेक को भी इंगलीज में कहेंगे कपकेक नेक्स्ट है मक्के की खिल मक्के की खेल को इंगलिस में कहेंगे पोपकॉर्ण नेक्स्ट है आलू के चिप्स आलू के चिप्स को इंगलिस में कहेंगे पटैटो चिप्स नेक्स्ट है पताका ये रंगीन कागज की लंबी पट्टी होती है इसे इंगलिस में कहेंगे इस्ट्रीमर नेक्स्ट है पताका येस पार्टी में सजाने के काम आता है इसे इंगलिस में कहते हैं पार्टी बैनर नेक्स्ट है चमकीली लड़ी चमकीली लड़ी को इंगलिस में कहते हैं टाइम्स नेक्स्ट है कागज की प्लेट तो कागज की प्लेट को इंगलिस में कहते हैं पेपर प्लेट Next है कटलरी कटलरी को इंगलिस में कहते हैं प्लास्टिक कटलरी Next है पीने का पदार्थ या ठंडा तो इसे आप इंगलिस में कहेंगे कोल्ड रिंक Next है पन्नी परदा ये डोकिरोशन के काम आती है नेक्स्ट है उपहार का आवरड इसे उपहार को पैक किया जाता है रैप किया जाता है तो उसे इंगलिस में कहेंगे रैपिंग पेपर नेक्स्ट है वापसी उपहार वापसी उपहार को इंगलिस में कहते हैं रिटर्न गिफ्ट तो आज का आपका क्विज है गुबारा फोडने को इंगलिस में क्या कहता है हमें कमेंट सेक्षन में बताइए और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लिज वीडियो को लाइक करिया और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ का बेल आइकन को भी प्लेस करिये ताकि ऐसी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई